ओम शांति। भोलानाथ बाप सांवरी आत्माओं को गोरा बनाने के लिए संगम युग पर आते हैं। जब सबकी काया चट हो गई, काया को कल्प तरु कंचन समान बनाने के लिए हम आत्माओं को हीरे तुल्य पढ़ाई पढ़ाते, हीरे तुल्य लक्ष्य देते हैं। जिस लक्ष्य को सामने रख हम आत्माएं ऐसा तीव्र गति का श्रेष्ठ पुरुषार्थ करती जिससे न केवल हम बल्कि अन्य आत्माओं को भी आप समान बनाने की सेवा में जुट जाते हैं। आइए रिवाइज करते हैं आज के 14 जनवरी 2023 के महावाक्यों को। इस वंडरफुल नाटक में कौन सी बात बहुत ही समझने की है? किसी के कर्म किसी के साथ नहीं मिल सकते। चौरासी जन्मों में चौरासी चित्र बनेंगे और सभी भिन्न भिन्न होंगे। जिसने जो कर्म किए हैं वह फिर पाँच हज़ार वर्ष के बाद वही करेंगे। इस नाटक में जो भी एक्टर्स हैं उनका चित्र केवल एक बार ही देख सकते, फिर वही चित्र पाँच हज़ार वर्ष के बाद देखेंगे। शिव बाबा इस सृष्टि पर कब आते हैं? जब कलयुग का अंत है, जब भक्त बहुत दुखी होते, जब मनुष्य। शिव बाबा इस सृष्टि पर कब आते हैं? जब कलयुग का अंत है, जब भक्त बहुत दुखी होते, जब मनुष्य सृष्टि रचनी होती, जब सृष्टि तमोप्रधान हो जाती, जब रावण राज्य खत्म होना है। शिव बाबा संगम युग में आकर कौन से कर्तव्य करते? ज्ञान देते, सदगति देते, सुरजीत करते, गुहे बातें सुनाते, मनुष्य सृष्टि रचते, पारस बुद्धि बनाते, राजयोग सिखाते, ड्रामा की आदि मध्य अंत का राज समझाते, वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी का राज समझाते, सृष्टि को पलटाए हमारी काया कल्प वृक्ष समान बनाते, बेहद की राजाई देते, लड़ाई झगड़ा मिटाते, मुख वंशावली बनाते, नर्क का विनाश करते, काल के पंजे से छुड़ाते, ब्राह्मण से देवता बनाते, स्वर्ग की स्थापना करते। क्या होने से क्या होता है? ज्ञान की बातें सुनने से लोग खुश होते, कामचिता पर बैठने से सांवरे हो जाते, सृष्टि के तमो प्रधान होने से सदगति करने शिव बाबा आते, सदा सुख के सागर बाप की स्मृति में रहने से सुख स्वरूप बन जाते, हमारे पारस बुद्धि बनने से दुनिया पत्थर बुद्धि से बदल पारस बुद्धि बन जाती, पवित्र बनने की प्रतिज्ञा करने से 21 जन्मों के लिए स्वर्ग के मालिक बन जाते।
कलयुग में क्या क्या है? सभी सांवरे, सभी दुखी, पुरानी काया, अंतिम जन्म, सबको मरना है, कलयुग का अंत, सामने महाभारी लड़ाई। संगम युग में क्या क्या होता है? ज्ञान से हम पारस बुद्धि बनते, हमारी काया कल्प तरु होती, हमारी बुद्धि का ताला खुलता, हम सुप्रीम रूह की मत पर चलते, हम योग बल से विश्व की बादशाही लेते, हम जीते जी शिव बाबा के वारिस बनते। हम कौन हैं? एक्टर्स, नूरे रत्न, राज ऋषि, सिकी लधे, न्यारे प्यारे, सुख स्वरूप, गुप्त शिव शक्ति सेना, बेहद के रूहानी सोशल वर्कर्स। हम बच्चों को किन बातों को धारणा में लाना है? योग बल से विश्व की राजाई लेनी है, अपना मुखड़ा आईने में देखते रहना है, हम सतयुग में जाने के लिए कहाँ तक लायक बने हैं, पवित्रता की राखी बांधी है तो सहन भी करना है, पतित कभी नहीं बनना है। हम निराकारी और साकारी दोनों बाप के सिकी लधे नूरे रतन हैं, हम शिव बाबा के जीते जी वारिस बने हैं, इसी नशे में रहना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। आज सारा ही दिन हम अपनी चेकिंग करते रहें कि कितना हम सतयुग में जाने के योग्य बने हैं और साथ ही साथ इस नशे में रहें कि हम निराकारी और साकारी बाप के सिकीलधे नूरे रत्न हैं और शिव बाबा से हमें जीते जी वर्षा मिल रहा है। आज सारा दिन इसी खुशी और नशे में कर्मयोगी बनकर रहेंगे। ओम शांति।